कभी वक्त पे घर आता ही नहीं उफो ममी, अभी इतनी देर का हुई है, आ जाएंगे भया इतनी जल्दी कैसे आएंगे इनके लाडले सारे शहर की जिम्मेदारी उस बिचारे अकेले के सर के ऊपर है जब तक उन जिम्मेदारी उससे निपट नहीं लेंगे, घर आएंगे कैसे जब आप उसकी उमर के थे तब देर नहीं करते थे आप अरे देर ना तब करता था ना आप करने की मजाल है ड्यूटी खतम करके सीधे इगर वापिस लोडता हूं माप करना, शादी के बाद तो चावी के गुच्छे की तरह बान के रख लिया तुमने मुझको पल्लू से अगर ऐसी ही बात है, तो उसे भी किसी के पल्लू से बंदवाईए ना, देर से आना छोड़ देगा हलो हलो अंकल आप जोती को बुला देंगे, प्लीज स्री देवी बोल रही है, अरे वही चोटी बदन की मोटी काली कलोटी, मा कैसी है तुम्हारी ममी, ममी तो चीक है अंकल, लेकर आप ममी को कैसे जानते हैं मैं तुम्हारी ममी को इतने खरीब से जानता हूँ कि तुम्हारा बाप भी उतना नहीं जानता होगा आचा ठहरो ठहरो मैं मुलाता हूं जोती को जोती बेटी तुबहारा वहा Miguel हट हट जिख कोई इस दotion I mean K тяж पर फोरे कि श्री डेवी का फोन है अचि को सब ठीक है पहले यह बता तेरी को कोई सेली का नाम श्रीदेवी है मुझे उसे कोई मतलब नहीं जोती लेकिन मुझे ये लग रहा है कि बबर शेर का श्रीदेवी की मा के साथ संबन जरूर है आप सकता है पापा कहे थे कि जवान में उनकी बहुत सारी चॉल फ्रिंस थी अरे सुन रहे हो ना भीया लाइन कटने लगी थी चिला क्यों रही है अगर मा ने सुन लिया तो अनर्थ हो जाएगा अच्छा ये बता बबर शेर साब अपने पिंजरे में बन है या नीचे जंगल मेरा मतलब है हॉल में टेल रहे है नहीं खुब डटकर खाना खाया पांच शेर की तरह खुर रहा है और फिर फाइल लेकर ऊपर चले गया है इसका मतलब यह है कि नीचे का मेदन साफ है खाली है देखो जोती मैं थोड़ी देर में घर आ रहा हूँ कि अगर मेरे आने से पहले बबर श्री नीचे तो नहीं आएगा ना तो मा जाओ ना पर जल्दी आना मा ने आज तुमाले चिकन बिर्यानी मटन कोर्मा जोड़ी पुलाओ बनाया है आज मैं तुम्हें अपने हाथ से खाना खिलाओंगी भाईया वाव यह तो सुनकर मेरे म बहुत अब तक ने लगा है देखो जूती मैं अभी आता है अाज मैं इसकी चिकन बिर्यानी नहीं मटन कोर्मा बनाऊंगा पिता जी पिता जी पिता जी पिता जी हमई मानते हैं कि समाज को आप την सेलिश शर्वा इंद मेसं हुआ वह एक डसो माचर्य थे आंतग यह जोलाद कARK इस अन्दी गुंजायले एक अची मेर मेरा मेरा इंताब вам कर रहे हैं जोते ही वो बबबर शेर साब सो गए है क्या आरे नहीं भी सोय तो क्या कौन डरता है उनसे उनके दातों में इतनी ताकत कहां कि यह पॉलादी गोश्ट अल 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 चबा सके उनकी 32 मक्काई की दानों की तरह उखड़कर किर जाएगी मा वो शेर है तो मैं शेर का बेटा हूँ अब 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 तक सोय नहीं काई से सो जाते है अभी तो अपने हाथों से तुमको चिकिन बिरियानी और वो मटर खोर्मा खिचडी पुलाओ वो सब खिलाना बाकी है ना खिचडी पुलाओ जे आम सोरी डाइड इसका मतलब फोन पर अलब बोल रहे थे बुल हाथा नहीं मैं बोल रही थी वो जो टेलेफोन पर आप समझ रहे थे आपकी छोटी बहन है वो आपकी बहन नहीं थी उमेता आप थे जयाँ फैंटास्टिक डैड यो गेड यो गडाट आड डैड आट एक बात काहूं अगर आप कारेक्टर के पी फिल्म एक्टर होते न, तो पूरे फिल्म इंडस्ट्री के हीरोस्केप भजिये बिगवाते हैं। Stop this nonsense! मजगामत लगाओ मचको! है जी बिगवादे दे! मैं पहले तुम्हारे प्रिकोड़े तु तलनू अच्छी तरसे, इदारो मेरे सामने! यह बताओ मुझे रामप्रशाद क्या जो धगडा हो रहा था, उसमें टांग अडाने के लिए तुम क्यों गए थे? वो रामप्रशाद अंकल का लड़का है न, वो मेरा दोस्त है। कई गुंडे उसके पिताजी को मार रहते और मारते ही जा रहते, मेरी खोपड़ी घूम गए और मैं तूट पड़ा। तुमको इस बात का एसास नहीं है, कि तुम्हारा बाप इस डिस्ट्रिक का कलेक्टर है, कानून का एक अफसर है, और कानून के एक अफसर होने की अहसियत से, उसकी जिम्मेदारी मेरे सारे परिवार पर आयद होती है, तुम पर आयद होती है, और जब तुम उस कानून को हाथ में लेती हो तो यह उसका में को तोरती हो तुम अप मुझे घल्ट समझ रहैं डरी मेरे कहने का मतलब यह नहीं था तुम जो कहते हो ना उस पर नहीं जो तुम लोग करते हो उस पर हत्राज yoi ये बात अपने जहन में अच्छी तरह बिठा लो रहे हैं चाहें कोई भी हो वो रईस हो या कोई मिनिस्टर हो कोई सरकारी अफसर हो कोई गुंडा हो तुम हो या मैं हूँ जो कोई भी खानून को अपने हाथ में लेगा वो मुझरिम ठहरा जाएगा जिन काम उसे में तुमें मना करता हूँ उनके नकरने में तुम्हारा फायदा है अध करने में अतना भैंकर नुक्सान हो सकता है कि जिन्दगी बार उसका उपाय नहीं यह मेरा मशवरा नहीं है बेटे यह मेरी जेतावनी लेक्तर की ध़ंधली बुसन नात पड़वाले की जा इंस्पेक्टर ये सर ये जो उनका लीडर नारे लगा रहा है ना सर उसे केरी मेरे पास अंदर भेज़ दो ये सर क्लेक्टर के बैटा को सब्सक्राइब का है क्लेक्टर साथ उनसे बात करना चाहते हैं अईसा देखा भुसन के अभासन से कलेक्टर का फूरा कमिस्टर गवा थे रमजर अटाक करके आता हूं रस्ता छोड़ो क्यों में हाशे ये बार सब नातक तमासा किसलिए हो रहा नातक तमासा नहीं साहब हम इलागे का लीडर हूं हमना नाम है भुसन नात बड़ बोले हमने छोक्रिलों को बिना कोई गल्ती बिना कोई मिश्टे के उठाई के अंदर पठक दिया है वो वीचारे पीरेस में आखबार खरीदने को कहते हुआ क्रिकेट बॉल की तरण की पिड़ाय के ड़ली हम इस जुलम के खिलाफ आवाज उठाईने को आया हूँ तुम्हारे इस सेरे से साफ जाहिर होता है कि लीडर नहीं किराए के टट्टू हो तुम आए किराए के टट्टू और बाहर यह जो जिन्दा मुर्दाबाद का तमाशा हो रहा है यह तुम्हारा पेशा है कि सीकी रूटियां खाते हो तुम तुम्हारे लड़के उस प्रेस में अख़बार खरीदने नहीं गए थे उस अख़बार के एडिटर के खिलाफ धंका करने गए ते इसलिए इसलिए कि वो एडिटर शाहर के बुच्चे बदमाश सब गहर कानूनी धंदा करने वालों के खिलाफ बेधरक लिखता है अरे तो लिखता होगा हमसे काली नहीं देना है हम तो बहुत सरीफ आदमी हूँ और हम का है मालूम R.D.U. मतलब रिक्सा ड्रावर यूनिन का लीडर हूँ इसके इलावा H.G.U. मतलब हाथ-गाड़ी की जो यूनिन है उसका भी लीडर हूँ कोई मामली आदमी नहीं हूँ और तुम जानते हो मैं कौन हूँ एरे कलेक्टर और का हूँ हमरे जो दिले पोरट फोली थोड़ी नहीं तो औरे पास इस दिले का हर दरख्त, हर खेट, हर रास्ता सड़क पर चलता फिरता हर आदमी तुम जैसे हर उठाई घीरा मेरे पोर्ट फोलियो में है समझे? अगर मैं चाहूं तो इसी वक्त तुम्हारी हड़ी पसली वराबर कराके और तुमको उसी लोक अप में बंद करादू जिसमें तुम्हारी यह चेले हैं लेकि मैं ऐसे करूँगा नहीं क्योंकि कानून को मैं अपने हाथ में नहीं ले सकता यह बात मेरे उसूल के खिलाफ है अलबता मैं तुमको एक मश्वरा देता हूँ कि यह नोटंकी जो तुम अपने साथ लेकर आये हो यहां बाहर उसे समीठ कर तुम चुप-चाप यहां से चले जाओ और इसका दू लफस में मुझे जवाब दो कि जाते हो यह रहेंगे तुम्हारी धंकी डरने के वजाए उसने उल्टा तुम्हारी टांग तोड़ने की धंकी देखा तुझे तब तो इस कलेक्टर के बारे में कभजा को कुछ कभजे सोच नहीं पढ़ेंगे अरे हम एक से टार मारने वाला कलेक्टर देखा है मरियत हमको आई से धितकार रहा था जैसे लोग महले मां बीमार खुजली वाले कुट्टे को धितकारते हैं बहुत अपमान किया है हमरा अने तुम्हारा तो शिरिफ उस ने अपमान ही किया है लेकिन उस कलेक्टर के बच्चे ने तो मेरी दुकान बंकरने का नोटीश ही बेज दिया आप मैं अपना दुखडा कि इसके पास रोऊ एक बात बताओ आप एक अरदी लिखो राजधानी भेजो यह जो कलेक्टर है सब विरांडी वालों से रिस्मत लेता है और हम जैसे गरीब शरीब देशी दारवालों की दुकान को तहले लगा रहा है आईडिया में दम है हम है मुझे इंफरमेशन मिला है कि इस आदमी की पहुंच बहुत को नहीं कौन का एलेक्शन भाई एलेक्शन नहीं हुआ तब ही धानली हो रही है जल्दबाजी मत करो भूसन ना मुझे फिर इंफरमेशन मिला है कि इस बार इस इलाके में बाइलेक्सन हो रहा है और पार्टी तुम लोगों की विरादरी मेशे किशी को शीट देने की समली देख रहा हूं पस एक बार अंदर जाने का चानस मिल जाए सुबह अमेले बनने के बाद साम को कुर्सी जोड़ने को तयार हूं पर एक बार हमको एमेले बना दीजिए एमेले बना दूगा बना दूगा राजनीती का रूट भी दिखा दूगा शाह अब मुंबई के शिद्धी बना की चौहर पी डालिए साब दारू पी डालिए बन इस गरीब को असमली में फेक डालिए सुनाय कल प्रेस में तुम्हारे भाया ने गुंडों की खूब पिटाई की अरे मर्द हो तो ऐसा एई अगर तुम्हें मेरे भाया जैसे मर्द की तलाश है तो फिर त तुम्हारे लिए अपने भाया से बात करूँ अरे यह बत्तमीजी नहीं है जानेमन यह तो जवानी की मस्ती का नशा है यह अच्छा तुम लोग इने जो आरो मारे है ना इसके बदले अगर मैं डिब्बा मारूं तो तुम्हारा चेहरा चटनी की तरह चप्टा हो जाएग जाएगा थिए बीज़े आज़े अपने तो फूलों की बरसात करवा दी और फूलों की चोट बड़ी नाजग होती